Dosto namskar, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग पढ़ेंगे NCERT Geography class 6 chapter 3rd, जिसका टॉपिक है पृथ्वी की गतियां। ये क्लास दोस्तों state PCS, UPSC examination, PGT, TGT, super TET, DSSSB, SSC CGL, SSC GD, SSC, RO, ARO, even ऐसे सारे के सारे एग्जाम्स जिसमें दोस्तों ज्योग्राफी का यह टॉपिक आता है, ये क्लास सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। आइए दोस्तों क्लास शुरू करने से पहले आपके लिए चार लाइनें। मंजिलें मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है, मंजिल मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है, लेकिन मुश्किलों से डरकर हम कोशिश भी नहीं करें ये तो गलत बात है। दोस्तों आइए अब क्लास स्टार्ट करेंगे। अपना टॉपिक है पृथ्वी की गतियां। क्या है दोस्तों? पृथ्वी की गतियां। इसमें हम लोग पढ़ेंगे कि पृथ्वी कैसे गति करती है, परिभ्रमण क्या होता है, परिक्रमण क्या होता है, घूर्णन क्या होता है, पृथ्वी अपने अक्ष पर कैसे घूमती है और अन्य ग्रह सूर्य की कैसे परिक्रमा करते हैं। दोस्तों इन सब के बारे में हम लोग विधिवत जानकारी प्राप्त करेंगे। आइए दोस्तों अब देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। ये आप कॉर्नर पर चित्र देख पा रहे होंगे, एक सर्किल सा। ये दोस्तों पृथ्वी का ही चित्र है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। आपको दोस्तों बता दें कि जो पृथ्वी है इसके दो बटे तीन हिस्से पर पानी पाया जाता है, अर्थात कुल हिस्से तीन हैं, जिनमें दो हिस्से पर पानी और एक हिस्से पर ही भूमि पाई जाती है। देखिए जैसा कि आप जानते हैं कि पृथ्वी की जो गति होती वह दो प्रकार की होती है। कौन-कौन सी होती है दोस्तों? वह दो प्रकार की होती है। पहली है घूर्णन और दूसरी है परिक्रमण। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए पृथ्वी कितने प्रकार की गतियां करती हैं, तो आप बता सकते हैं जो पृथ्वी है वह दो प्रकार की गतियां करती, पहली घूर्णन और दूसरी परिक्रमण। जब पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमे अर्थात अपने स्थान पर घूमे तो वह घूर्णन कहलाता है, अर्थात घूर्णन गति ही उसे कहते हैं। पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना घूर्णन कहलाता है। अब सुनिए ध्यान से बात, सूर्य के चारों ओर की एक स्थिर कक्ष में पृथ्वी की गति को परिक्रमण कहते हैं। देखिए पृथ्वी अपने स्थान पर घूम रही है, जिसकी वजह से दिन रात होते हैं। क्लियर?
दूसरी पॉइंट बात की जो पृथ्वी है ये सूर्य की परिक्रमा एक वृत्तीय पथ प्लस निश्चित पथ में कर रही है। अर्थात परिक्रमा जो कर रही है, जो पृथ्वी है वह सूर्य का जो चक्कर लगा रही है दोस्तों, वह एक निश्चित वृत्ताकार पथ में लगा रही है। तो इस पूरी गति को परिक्रमण कहते हैं। जैसे हम लोगों ने कभी ना कभी किसी धार्मिक स्थल की परिक्रमा की होगी, तो परिक्रमा क्या कहते हैं? जिस स्थान से आप चालू करें घूम कर उसी स्थान पर आ जाएं, उसी को परिक्रमा कहा जाता है। उसी तरीके से सूर्य के चारों तरफ पृथ्वी घूमती है। क्या करती दोस्तों? पृथ्वी घूमती है। एकदम क्लियर दोस्तों। इसके अलावा सूर्य का एक चक्कर लगाने में पृथ्वी को जो वक्त लगता है डियर स्टूडेंट्स, वह लगता है तीन सौ पैंसठ दिन। कितने लगते हैं? तीन सौ पैंसठ दिन दोस्तों टाइम लगता है। और बात की जाए अपने अक्ष पर जब पृथ्वी घूमती है, अर्थात अपने स्थान पर घूमती है, उसमें उसको समय लगता है चौबीस घंटे। इसीलिए कहा जाता है एक दिन की जो अवधि है डियर स्टूडेंट्स, एक दिन की जो टोटल टाइमिंग है वह चौबीस घंटे काउंट की जाती है। और ए एम पी एम भी सुना होगा, रात बारह से दोपहर बारह तक ए एम चलता है, फिर दोपहर बारह से रात बारह तक पी एम चलता है। क्लियर डियर स्टूडेंट्स। अब आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है। जैसा कि पृथ्वी जिस अपने अक्ष पर झुकी हुई है, सभी को पता है कि वह साढ़े तेईस अंश अपने अक्ष पर झुकी है। बट जिस शब्द को हम प्रयोग करते अक्ष, वह स्थान काल्पनिक है, वास्तविक में कुछ भी नहीं है। बस वैज्ञानिकों ने अपने पढ़ने के लिए सुविधाजनक इन रेखाओं का निर्माण कर रखा है, जैसे विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा, शीत कटिबंध, उष्ण कटिबंध, ये सब इन्होंने अपने पढ़ने के लिए डिवाइडेशन कर रखे हैं, कक्षीय विभागों में इनको विभाजित कर रखा है। देखिए पृथ्वी का एक पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है जो इसके कक्षीय सतह से साढ़े छाछठ अंश का कोण बनाती है। देखिए अगर आपसे पूछा जाए कितने अंश का कोण बनाती, तो साढ़े छाछठ अंश का कोण बनाती। वह समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है उसे कक्षीय समतल कहते हैं। अब बाई चांस ऐसा भी क्वेश्चन आता है, कक्षीय समतल क्या होता है, तो आप बता सकते हैं कि वह समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है, वह स्थान, वह समतल स्थान, वह समतल जगह जो कक्ष के द्वारा बनाई जाती है उसे डियर स्टूडेंट्स कक्षीय समतल कहते हैं।
आगे देखेंगे, पृथ्वी से प्रकाश प्राप्त करती है, जो सॉरी जो पृथ्वी है दोस्तों वह कहाँ से प्रकाश प्राप्त करती? सूर्य। देखिए पृथ्वी के पास अपना कोई भी सूर्य सॉरी प्रकाश नहीं है, ये एक ग्रह है। ये प्रकाश कहाँ से प्राप्त करेगी? सूर्य से। प्लस ऊर्जा कहाँ से प्राप्त करेगी? सूर्य से। आप लोगों ने सुना होगा, जानते भी होंगे कि सौर ऊर्जा का उपयोग विभिन्न राज्यों में किया जाता है। अपने भारत में 28 राज्य, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। ऐसे बहुत सारे राज्य हैं या ऐसी बहुत सी सिटीज़ या सेंटर हैं जहां पर पूरे के पूरे कार्य सौर प्रकाश से ही किए जाते हैं। किससे किए जाते हैं? सौर ऊर्जा से ही किए जाते हैं। तो इसी तरीके से जो पृथ्वी है वह सूर्य कहाँ से प्राप्त करती है? यह प्रकाश से, सॉरी पृथ्वी सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है और इसी से ऊर्जा भी प्राप्त करती है या ऊष्मा भी प्राप्त करती है। पृथ्वी का आकार गोले के समान है। ध्यान रखिएगा, पृथ्वी गोलाकार नहीं है बट गोले के समान है। ये एक सर्पिलाकार होती है। पृथ्वी का निश्चित जो आकार होता है वह अंडाकार होता है। इसलिए एक समय में सिर्फ इसके आधे भाग पर ही सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है। क्या होता है दोस्तों, जो हिस्सा सूर्य के सामने होता है पृथ्वी का, वहां पर तो दिन होती है। अब पृथ्वी का जस्ट जो पीछे वाला हिस्सा होगा डियर स्टूडेंट्स, वहां पर तो सूर्य प्रकाश पहुंचेगा नहीं। जब वहां पर सूर्य प्रकाश पहुंचेगा नहीं तो वहां पर अंधेरा रहेगा, अर्थात रात का समय रहेगा। देखिए सूर्य के, सूर्य की ओर वाले भाग में दिन होता है जैसा कि बताया था, जबकि दूसरा जो भाग है वह सूर्य से दूर होता है, वो पृथ्वी के पिछले हिस्से में होता है। ठीक है, जो पृथ्वी का पिछला हिस्सा होता है जहाँ पर सूर्य प्रकाश नहीं आता है, तो क्या होगा, वह सूर्य से दूर होगा और वहाँ पर रात होगी। ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन तथा रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं। देखिए ग्लोब पर वह वृत्त, वृत्त का मतलब होता है दोस्तों वह गोलाकार पथ जो रात को, दिन रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्ति वृत्त कहा जाता है। अब यह भी क्वेश्चन आने की संभावना रहती है, ऑब्जेक्टिव के तौर पे भी हो सकता है कि प्रदीप्ति वृत्त क्या है। तो आप कह सकते हैं जो वह वृत्त जो दिन रात को विभाजित करता है, दिन रात को विभाजित करने वाले वृत्त को क्या कहते हैं? प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं। यह वृत्त अक्ष के साथ नहीं मिलता है, जैसा कि आप चित्र तीन दशमलव दो में देख सकते हैं। दोस्तों अभी आपको हम चित्र भी दिखाएंगे तीन दशमलव दो, सब ये नीचे दिए गए हैं। देखिए।
देखिए, घूर्णन के कारण पृथ्वी पर दिन एवं रात बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए अब आपको बताते हैं, ये देखिए दोस्तों, अब यहां से आप देखेंगे उत्तरी ध्रुव है, ये रहा दक्षिणी ध्रुव। ये जो हिस्सा है दोस्तों इस सूर्य के सामने है, ये क्या रहा, ये दोस्तों सूर्य रहा। क्या है दोस्तों, ये सूर्य आपके सामने है। क्लियर। अब आपको बताएं, ये तो हो गया सूर्य, इसको ऐसे लिख सकते हैं। क्लियर। अब इसका जो प्रकाश है ऐसे पड़ रहा है, पड़ रहा है, और पृथ्वी का जो ये वाला हिस्सा है ये सामने है किसके, सूर्य के। जब सूर्य के सामने है तो इस हिस्से पर इस समय दिन होगा। जो हिस्सा पृथ्वी का सूर्य के सामने होगा वहां पर दिन होगा। ओके। और जो हिस्सा ढका हुआ होगा अर्थात पृथ्वी के बैक में होगा, जैसे यह हिस्सा, तो यह हिस्सा दोस्तों कहलाएगा, यहां पर क्या होगा, यहां पर रात होगी। आपने टाइम जोन के माध्यम से पढ़ा होगा कि अगर यहाँ पर दिन है तो हो सकता है कि अमेरिका में रात हो, हो नहीं सकता, ऐसा होता है। आप टाइम जोन के माध्यम से उसे सेट कर सकते हैं दोस्तों। क्लियर। तो अब बात आती है कि दिन और रात को विभाजित करने वाला जो वृत्ति पथ है, जो लाइन है, सर्कुलर पथ है, वह प्रदीप्ति कहलाता है। ये लिखा है प्रदीप्ति, ये रही लाइन, देखिए किस तरीके से ये डिवाइड है। ठीक है, विषुवत रेखा भी आपको दिख रही होगी। हम्म, क्लियर। दिन रात को डिवाइड करने के लिए जो रेखा होती है या अक्ष, सॉरी पथ होता है, उसको प्रदीप्ति वृत्त कहा जाता है। तो जो हिस्सा पृथ्वी का सूर्य के सामने होगा वहां पर दिन होगी, और जो हिस्सा पृथ्वी के बैक साइड में होगा वहां पर रात होगी। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं दोस्तों, इतनी चीजें हम लोगों ने पढ़ ली। अब देखेंगे पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में लगभग 24 घंटे का समय लेती है। कितना लेती है दोस्तों? 24 आवर का समय ये लेती है। अर्थात पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमेगी तो 24 घंटे, और सूर्य की पूरी परिक्रमा करने में 365 दिन लगभग समय लेती है। घूर्णन के समय काल को पृथ्वी दिन कहा जाता है। घूर्णन के समय काल को पृथ्वी दिन कहा जाता है। यह पृथ्वी की दैनिक गति है। बाय चांस अगर आपसे ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जाए कि पृथ्वी की दैनिक गति की टाइमिंग क्या होती है, कितने समय में वह दैनिक गति पूरी करती है, तो आप कह सकते हैं कि वह 24 घंटे में पूरी करती है, प्लस अपने अक्ष पर घूमकर। अपने अक्ष पर घूमने के कारण ही पृथ्वी में दिन रात की घटनाएं घटित होती हैं। दिन रात को डिवाइड करने के लिए, विभाजित करने के लिए जो वृत्ति पथ है उसे प्रदीप्ति वृत्त कहा जाता है।
अब आगे बढ़ेंगे। ये देखिए दोस्तों, आपके सामने चित्र है, इसको आपको दिखाते हैं पृथ्वी के अक्ष का झुकाव तथा कक्षीय समतल। अब आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज समझें, विषुवत रेखा आप देखें सबसे पहले, ये विषुवत रेखा रही जिसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो अंश होती है। कितनी होती है? जीरो अंश। अब उत्तर में हमने कर्क रे कर्क रेखा देखी, जैसा कि आप उत्तर में कर्क रेखा देख पा रहे हैं जो साढ़े तेईस अंश पर होती है। इसके अलावा दक्षिण में आप लोग देख पा रहे होंगे यह रही मकर रेखा। अब पृथ्वी की स्थिति आप समझ पा रहे होंगे। अब पृथ्वी देखिए किस तरीके से झुकी हुई है, ये देखिए इस तरीके से दोस्तों यह झुकी हुई है और इसका यह पृथ्वी का कक्षीय समतल रहा। आप उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव भी देख पा रहे होंगे। तो याद रखिएगा, और ये कोण कितने का बनाती है, एंगल की बात हो रही है, कहाँ से कहाँ बनाएगा यह चीज़ हम बता दें। यहाँ से देखो दोस्तों, यहाँ से लेकर यहाँ तक बनाएगा और इस एरिया के बीच को साढ़े छाछठ अंश दर्शाया गया है। कितना दर्शाया गया है? साढ़े छाछठ अंश एरिया को दर्शाया गया है। एग्जैक्ट लाइन यहाँ है, बट जो एंगल बनाया गया है वो यहाँ से बनाया गया है। इतने की वैल्यू साढ़े छाछठ है, अगर पूरे को लेंगे तो ये 90 वैल्यू दोस्तों निकल कर आएगी। तो जो है ये कितने अंश का कोण बनाती है पृथ्वी जब अपने अक्ष पर झुकती है, झुकी हुई होती है, साढ़े छाछठ छाछठ अंश, सिक्सटी सिक्स एंड हाफ। इस बात को आप लोग याद रखें। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए अब जैसे इस बच्ची देखिए क्या बता रही है, आओ कुछ करके सीखें। पृथ्वी को दर्शाने के लिए गेंद लें तथा सूर्य को दर्शाने के लिए एक जलती हुई मोमबत्ती। गेंद पर शहर एक्स को दिखाने के लिए निशान लगाएं। अब गेंद को इस प्रकार रखें कि शहर एक्स में अंधेरा हो जाए। गेंद को बाएं से दाएं घुमाइए। अब क्या करना है दोस्तों, बाएं से दाएं घुमाएं। जैसे ही आप गेंद को थोड़ा घुमाते हैं तो शहर में सूर्योदय होगा। अगर गेंद को आप घुमाना जारी रखते हैं तो बिंदु एक्स धीरे धीरे दूर चला जाता है, ये सूर्यास्त कहा जाता है। तो ये दोस्तों घटना रही। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्या है। अगर पृथ्वी घूर्णन नहीं करे तो क्या होगा? तो सूर्य की तरफ वाले पृथ्वी के भाग में हमेशा दिन होगा, जिसके कारण उस भाग में गर्मी लगातार पड़ेगी। दूसरे भाग में हमेशा अंधेरा रहेगा एवं पूरे समय ठंड पड़ेगी। इस तरह की अवस्था में जीवन संभव नहीं हो पाएगा। तो यहाँ से इस बात को आप लोग विशेष तौर पे याद रखें। देखिए दोस्तों होता क्या है, कि दोस्तों अगर पृथ्वी ना घूमे, अपने अक्ष पर ना घूमे, 24 घंटे में वह एक भी, अ, मतलब अपने अक्ष पर ना घूमे तो दिन रात की घटनाएँ नहीं होंगी। जो भाग पृथ्वी का सूर्य के सामने होगा तो उसमें दिन रहेगा, क्लियर। और जो भाग उससे पीछे हिस्से में होगा, पृथ्वी के पीछे हिस्से में होगा, वहां पर रात रहेगी। तो दोस्तों अगर 24 घंटे दिन रहेगा तो अर्थव्यवस्था, सॉरी, जीवन असंभव हो जाएगा, और अगर रात रहेगी 24 घंटे तब भी जीवन मुश्किल में हो जाएगा, इससे पूरा सिस्टम बिगड़ जाएगा। पृथ्वी की जो दूसरी गति है जो सूर्य के चारों ओर कक्ष में होती है। देखिए पहली गति क्या थी, वह अपने स्थान पर घूम रही थी, अपने अक्ष पर घूम रही थी, जिसकी टाइमिंग 24 घंटे थी। अब दूसरी गति की बात करें तो दूसरी गति दोस्तों है जब पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, यही दोस्तों दूसरी गति होती है। और इसे कहते क्या है, परिक्रमण कहते हैं। पृथ्वी की दूसरी गति जो सूर्य के चारों ओर कक्ष में होती है उसे परिक्रमण कहा जाता है। यह एक वर्ष या तीन सौ पैंसठ सही एक बटे चार छाछठ दिन में पूरी होती है। लगभग जो माना जाता है तीन सौ पैंसठ दिन, इसीलिए कुछ एक्स्ट्रा होती है। फिर जाकर चार सालों में लीप ईयर बढ़ता है। लीप ईयर में दोस्तों 28 फरवरी होती है, 28 फरवरी की जगह 29 फरवरी हो जाती, अर्थात एक दिन बढ़ जाते हैं, 48 घंटे का समय बढ़ जाता है। अर्थात तो क्या होगा कि तीन सौ पैंसठ दिन लगभग छः घंटे ये घूमती है, पाँच घंटे कुछ छप्पन सेकंड की एग्जैक्ट इसकी टाइमिंग होती है, बट आप याद रख सकते हैं कि यही छः घंटे लगभग होता है। देखिए तथा सुविधा के लिए आप छः घंटे को इसमें नहीं जोड़ते हैं, क्योंकि जो एग्जैक्ट टाइमिंग होती है डियर स्टूडेंट पाँच घंटा छप्पन सेकंड की होती है। अब हम लोग एक चित्र देखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पृथ्वी की परिक्रमण एवं ऋतुएं। ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझना भी बहुत जरूरी है, इसको जरूर आप लोग ध्यान से समझें और मैं कोशिश करूंगा कि इसको आपको बहुत अच्छे से बता सकूं। देखिए यहां से शुरू करते हैं, आप लोग मिडिल, मिडिल में सूर्य देख पा रहे होंगे, ठीक है। अब आप देखेंगे कि किस तरीके से यह घूम रही है। उत्तरी ध्रुव आप देख पा रहे होंगे पृथ्वी में, दक्षिणी ध्रुव दोनों देख पा रहे होंगे। यहां से ये स्टार्ट होती है, देखिए 21 मार्च से, जब 21 मार्च से इस साइड को आते हैं, ठीक है, तो उत्तरी गोलार्ध में क्या होता है, ग्रीष्म ऋतु, क्योंकि ये अपने अक्ष पर भी घूमती जाती है। और ट-, उस समय डेट क्या होती है, उस समय डियर स्टूडेंट डेट होती है 21 जून, ठीक है। और जो दक्षिणी गोलार्ध होता है वहां पर ठंड होती है, क्लियर।
जब देखिए पृथ्वी घूमना स्टार्ट करती है, अर्थात सूर्य की भी परिक्रमा करती है, साथ में अपने अक्ष पर भी घूमती है, तो 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में गर्मी होती है, जहां हम लोग भारत के निवासी हो, कर्क रेखा के ऊपर आपने देखा होगा कैसा मौसम होता है, गर्म होता है। 21 जून को गजब की गर्मी होती है। दक्षिणी गोलार्ध में जाएंगे तो दक्षिण में रहते हैं, वहां पर दोस्तों ठंड होगी। इसके बाद इधर आएंगे हम लोग 23 सितंबर। 23 सितंबर को क्या होता है कि इसे विषुव दिन भी कहते हैं और वसंत ऋतु प्रारंभ हो, हो जाती है, अर्थात धीरे धीरे दोस्तों शरद ऋतु ठंडी होनी शुरू हो जाती है। क्लियर? 23 सितंबर से क्या होता है, ठंडी होनी स्टार्ट हो जाती, वो भले ही आपको महसूस ना हो। इसके बाद देखिए क्या होता है, फिर इधर आते हैं, मूव करती पृथ्वी आगे, फिर आता 22 दिसंबर। तो जो दक्षिण गोलार्ध होता है, पृथ्वी का दक्षिणी हिस्सा होता है, उसमें क्या होती है, उसमें गर्मी वाला मौसम होता है। और जो भारत वाला एरिया होता है, जैसा कि दोस्तों 22 दिसंबर अभी आने वाला है, आने में लगभग एक महीना प्लस कुछ और शेष दिन भी बाकी हैं। तो अभी सर्दी पड़ रही है उत्तरी भारत में, स्वेटर पहनने स्टार्ट हो गए हैं। लगभग जनवरी तक खूब अच्छी ठंडी पड़ेगी। फरवरी में गुलाबी सर्दी होती है, मार्च में भी हल्की सर्दी होती है। होली के बाद धीरे धीरे यह सर्दी खत्म होती है। अब देखिए यहाँ से क्या होगा दोस्तों, तो यहाँ से जब 21 मार्च आएगा तो 21 मार्च में दोस्तों क्या हो जाएगा कि जो वसंत ऋतु है फिर से प्रारंभ हो जाएगी और शरद ऋतु अभी चल रही होती है। इसके बाद धीरे धीरे फिर ग्रीष्म ऋतु उत्तरी भारत में, सॉरी उत्तरी गोलार्ध में हो जाती है 21 जून को। फिर 23 सितंबर में बसंत ऋतु होती है। फिर दोस्तों 22 दिसंबर तक आते आते उत्तरी गोलार्ध में ठंड पड़ने लगती है। 21 मार्च को फिर उत्तरी गोलार्ध में डियर स्टूडेंट्स क्या हो जाता है, वसंत ऋतु होती, अर्थात हल्की हल्की सर्दी होती है। अगर आप वर्कआउट करेंगे, रनिंग करेंगे, दौड़ेंगे, भागेंगे तो पसीना आएगा, एक जगह बैठे रहेंगे तो हो सकता गर्मी ना लगे। तो इस चित्र को एक बार देखें, समझें और जरूर दोस्तों समझ जानें, क्योंकि इसी चित्र में इस चैप्टर का पूरा का पूरा सारांश दोस्तों दोस्तों छिपा हुआ है। अब देखिए दोस्तों यहाँ से अब तक आपने यह चित्र देखा था, फिर से एक बार दिखाते हैं। यह चित्र आपने समझा था। अब इस चित्र के नीचे अब हमें पढ़ना है यह चीज। चार वर्षों में प्रत्येक वर्ष के बचे हुए छः घंटे मिलकर एक दिन यानी 24 घंटे के बराबर हो जाते हैं। इसके अतिरिक्त दिन को फरवरी के महीने में जोड़ा जाता है। इस प्रकार प्रत्येक चौथे वर्ष फरवरी माह अट्ठाईस वर अट्ठाईस दिन के बदले कितनी हो जाती, उनतीस दिन की यह फरवरी दोस्तों हो जाती है। चलिए यहाँ से बताते हैं।
ठीक है, जब लीप ईयर होता है तो तीन सौ पैंसठ की बजाय उसमें तीन सौ छाछठ होते हैं, तीन सौ छाछठ दिन होते हैं। और फरवरी जो पहले 28 की होती थी, तीन सौ छाछठ दिन में लीप ईयर में यह 29 दिन की फरवरी गिनी जाती। अब आपके दिमाग में एक चीज़ आ रही होगी कि कैसे किसी सन, सन को देखकर क्लियर करें कि ये लीप ईयर है कि नहीं। जैसे आपके सामने 2000 दिया जाए, ठीक है, 2000, अगर इसमें 4 का भाग जाएगा पूरा, अगर ये कट जाएगा तो दोस्तों ये लीप ईयर है, अर्थात इस साल फरवरी 29 की रही है। और जब आप 4 का भाग 2000 में देंगे तो चार पंचे बीस प्लस पाँच सौ दोस्तों आ जाएगा। देखिए इस भागफल से हमें कोई मतलब नहीं है, इससे कोई लेना देना नहीं, बट इतना क्लियर करना था जिस सन में 4 का भाग जाएगा वह लीप ईयर होगा। क्या होगा? अधिवर्ष उसे कहा जाएगा, उसमें फरवरी 29 दिन की होगी। अभी मैंने आपको चित्र दोस्तों दिखाया था 3.3 से स्पष्ट है कि पृथ्वी दीर्घवृत्ताकार पथ पर सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। दोस्तों बिल्कुल दीर्घवृत्ताकार है, एक निश्चित प्लस दीर्घवृत्ताकार में पृथ्वी चक्कर लगाती है और इसको चक्कर लगाने में जो समय लगता है लगभग तीन सौ पैंसठ दिन का टाइम लगता है। ध्यान दीजिए कि पृथ्वी पूरे कक्ष में एक ही दिशा में झुकी हुई है। सामान्यतः एक वर्ष को गर्मी, सर्दी, वसंत एवं शरद ऋतुओं में बांटा जाता है। बिल्कुल दोस्तों, मौसम कितने होते हैं? गर्मी, सर्दी, वसंत, शरद, चार ऋतुओं में इनको बांट सकते हैं। कभी-कभी तीन ऋतु भी कह देते हैं, गर्मी, सर्दी और ऋतु। देखिए वसंत का मतलब होता है उस दौरान दोस्तों जो पत्ते होते हैं वो अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं और उनमें नई-नई पत्तियां उगने लगती हैं, उसी को वसंत ऋतु कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसे? वसंत ऋतु या ऑटोमन सीजन भी इंग्लिश में इसको कहते हैं। ऋतुओं में परिवर्तन सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन के कारण होता है। अब याद रखिए, बाय चांस आपसे इस टाइप का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो ऋतुओं का परिवर्तन है वो किस कारण पृथ्वी पर होता है। तो आप कह सकते हैं ऋतुओं में जो परिवर्तन है सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में जो परिवर्तन है उसी के कारण। देखिए सूर्य जब पृथ्वी के चक्कर लगाती है तो उसके कुछ हिस्से में रात, कुछ हिस्से में दिन होती रहती। किसी गोलार्ध में सर्दी भी होती, किसी गोलार्ध में गर्मी भी होती रहती है। इसी कारण ऋतुओं में दोस्तों परिवर्तन पाया जाता है। और चार प्रकार की ऋतुएं आप गिन सकते हैं, गर्मी, सर्दी, वसंत और शरद। और स्पेशली देखना चाहें तो ठंडी आ, क्या शरद ऋतु और इसको बरसात जिसको कहते हैं, और गर्मी भी इसको कहते हैं। देखिए गर्मी, सर्दी और वसंत एवं शरद ऋतुओं में इसको बांटा गया है। अब आगे देखते हैं ये क्या है, आओ कुछ करके सीखते हैं। बिल्कुल देखेंगे दोस्तों।
क्या आप जानते हैं कि एक दीर्घवृत्त कैसे बनाया जाता है? एक पेंसिल, दो पिन, पिने तथा एक धागे का छल्ला लीजिए। आप इन पिनों को कागज पर स्थित कर दें, स्थिर कर दें, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। ये देखिए, एक बच्ची बनाने की कोशिश कर रही है। ऐसे भी आप गोला बना सकते हैं दोस्तों, पेंसिल फंसा के इस तरीके से। चित्र तीन दशमलव तीन में आप देखेंगे कि 21 जून को उत्तरी गोलार्ध सूर्य की तरफ झुका होता है, सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी पड़ती हैं। अब यहाँ से कुछ चीज़ें दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप लोग जरूर याद रखें और दोस्तों रखना पड़ेगा, और बहुत छोटी सी चीज़ें हैं, टेंशन ना लो, सब हो जाएगा। 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में सूर्य की जो, जो उत्तरी गोलार्ध है वह सूर्य की तरफ झुक जाता है, जिसके कारण कर्क रेखा पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं। क्लियर? परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में क्या होगी, ऊष्मा अधिक होगी तो गर्मी अधिक होगी। उत्तर भारत में इक्कीस जून को गर्मी होती है, हम लोग उत्तर भारत के निवासी हो तो ये चीज़ तो आपको पता होगी। ध्रुवों के पास वाले क्षेत्रों में कम ऊष्मा प्राप्त होती है वहाँ, क्योंकि वहाँ सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं। देखिए आप ध्यान रखिए, यहाँ से पढ़ते हैं, आपको फिर से एक बार बताते हैं। ध्रुवों के पास वाले क्षेत्र में कम ऊष्मा प्राप्त होती है क्योंकि जो सूर्य की किरणें होती हैं वे तिरछी पड़ती हैं, और जो उत्तर ध्रुव की ओर होता है, उत्तर ध्रुव सूर्य की तरफ झुका होता है तथा उत्तरी ध्रुव रेखा के बाद वाले भागों पर लगभग छह महीने तक लगातार दिन रहता है। कैसा रहता है? देखिए, उत्तरी ध्रुव रेखा के बाद वाले भागों पर छह महीने तक लगातार दिन रहता है और छह महीने बाद में रातें भी रहती हैं। चूँकि उत्तरी गोलार्ध के बहुत बड़े भाग में सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है, इसलिए विषुवत वृत्त के उत्तरी भाग में गर्मी का मौसम होता है। 21 जून को देखिए, यहाँ से 21 जून को इन क्षेत्रों में सबसे लंबा दिन माना जाता है। देखिए, सबसे लंबा दिन होगा तो रात कैसी होगी, सबसे छोटी होगी। 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में, जैसे कि हम लोग उत्तर भारत के हिस्से में रहते हैं तो अपने यहाँ क्या होता है, गर्मी पड़ती है। तो 21 जून को सबसे बड़ा दिन और सबसे छोटी रात, जब दिन बड़ा होगा तो रात स्वाभाविक ही छोटी हो जाएगी। क्लियर? पृथ्वी की इस अवस्था को उत्तर अयनांत कहते हैं। क्या कहते हैं? उत्तर अयनांत कहते हैं। जब सूर्य उत्तर की ओर होगा तो उसे उत्तर अयनांत कहेंगे। 21 जून डेट होगी, दिन बड़ा होगा, जब दिन बड़ा होगा तो रात छोटी होगी। अब यहां से पढ़ेंगे दोस्तों, 22 दिसंबर को दक्षिण ध्रुव के सूर्य की ओर झुके होने के कारण मकर रेखा पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ेंगी।
अब इंपॉर्टेंट बात, 21 जून को कर्क रेखा पर सीधी सूर्य रेखा पड़ रही थी, सूर्य का प्रकाश। अब क्या होगा, 22 दिसंबर को दक्षिण ध्रुव में मकर रेखा, जो कि दक्षिण में स्थित विषुवत रेखा के, तो यहाँ पर जब सूर्य की किरणें सीधी पड़ेंगी तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर गर्मी होगी। तो इसलिए देखिए दोस्तों, चूंकि सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ेंगी, सीधी पड़ेंगी, इसलिए दक्षिणी गोलार्ध के बहुत बड़े भाग में प्रकाश प्राप्त होता है। इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में लंबे दिन तथा छोटी रातों वाली ग्रीष्म ऋतु होती है। कैसे देखिए, अब क्या होगा, दक्षिण गोलार्ध में जो दिन है वह लंबे होंगे और जो रातें होंगी दोस्तों वह छोटी हो जाएंगी 22 दिसंबर में। ठीक, इसके ठीक विपरीत स्थिति उत्तरी गोलार्ध में होगी, अर्थात 22 दिसंबर में दोस्तों अपने यहाँ कड़कड़ाके की ठंड होती है। पहले 22 दिसंबर से 30 दिसंबर तक विंटर वेकेशन चलता था। क्या चलता था? Winter vacation. अच्छा, इसको इंग्लिश में शीत अवकाश कहते हैं, जो स्पेशली विद्यालयों में चलता था। पृथ्वी की इस अवस्था को दक्षिण अयनांत कहते हैं। क्या कहते हैं? दक्षिण अयनांत कहते हैं। ध्यान रखिएगा, 22 दिसंबर पर मकर रेखा पर जो सूर्य की किरणें हैं वह सीधी पड़ती हैं, जिसके कारण इस एरिया में दिन लंबे होते, रातें छोटी होती हैं। इस स्थिति को दक्षिण अयनांत कहते हैं। और 21 जून को कर्क रेखा पर सीधी लाइनें पड़ती हैं, तो वहां पर क्या होता है, दिन लंबे होते हैं, रातें छोटी होती हैं। तो इसलिए वहां पर डियर स्टूडेंट्स क्या होगा, वहां पर ये चीज हो गई। इस घटना को कहते हैं उत्तरी या उत्तर अयनांत। जब दक्षिण अयनांत की घटना घटित हो रही होती है उस समय उत्तर भारत में क्या हो रही थी, ठंड पड़ रही होती है। क्या आप जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में ग्रीष्म ऋतु में क्रिसमस का पर्व मनाया जाता है, जबकि दोस्तों अपने यहाँ 25 दिसंबर को मनाया जाता है, जिसमें कड़कड़ाके की ठंड होती है। 21 मार्च एवं 23 सितंबर को, आइए थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, इन डेट को जरूर आप लोग दोस्तों याद रखें। 21 मार्च एवं 23 सितंबर को सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं। विषुवत वृत्त का मतलब है भूमध्य रेखा पर सीधी पड़ती हैं, जिसकी वैल्यू 0 अंश होती है। इस अवस्था में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका होता है। देखिए 21 मार्च एवं 23 सितंबर को जो सूर्य की किरणें हैं वो सीधा कहाँ पड़ती, भूमध्य रेखा पड़ती हैं, और ध्रुवों की तरफ बिल्कुल भी सूर्य नहीं झुका होता, अर्थात जो ध्रुव हिस्से होते हैं, उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव, ये सूर्य की ओर नहीं झुके होते हैं। तो इसलिए क्या होता है, पृथ्वी पर दिन व रात बराबर होते हैं, अर्थात 12 घंटे की दिन 12 घंटे की रात दोस्तों होती है।
इसे विषुव कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विषुव इसको कहा जाता है दोस्तों। तो ध्यान रखिएगा, 21 मार्च और 23 सितंबर को पृथ्वी पर दिन रात की जो अवधि होती है वह बराबर होती है और इस घटना को डियर स्टूडेंट विषुव कहा जाता। क्या कहा जाता? विषुव कहा जाता है। अब देखेंगे, आगे बढ़ते हैं। 23 सितंबर, 23 सितंबर को उत्तरी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है, अर्थात क्या होती है? शरद ऋतु प्रारंभ हो जाती है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में वसंत ऋतु प्रारंभ हो जाती है। 23 सितंबर को उत्तरी गोलार्ध में क्या है? शरद ऋतु स्टार्ट होती है और उसी जगह दक्षिणी गोलार्ध में वसंत ऋतु प्रारंभ हो जाती है। 21 मार्च को स्थिति इसके एकदम उल्टा होती है। कैसी होती? उल्टा होती है। उत्तरी गोलार्ध में वसंत ऋतु, दक्षिणी गोलार्ध में शरद ऋतु प्रारंभ हो जाती है। पहले आप 23 सितंबर पकड़ो, ठीक है। 23 सितंबर में उत्तरी गोलार्ध में ठंडी, ठीक, तो जब यहाँ ठंडी है तो दक्षिणी गोलार्ध में वसंत ऋतु। क्लियर? 23 सितंबर। आप पकड़ो 21 मार्च, ठीक है। 21 मार्च को क्या होगा? इसके जस्ट उल्टा होगा। उत्तरी गोलार्ध में क्या हो जाएगा? वसंत ऋतु हो जाएगी और दक्षिणी गोलार्ध में शरद ऋतु हो जाएगी। इस प्रकार स्पष्ट है कि पृथ्वी के घूर्णन एवं परिक्रमण के कारण दिन एवं रात तथा ऋतुओं ऋतुओं में परिवर्तन होता है। अब पूछा जा सकता है प्रश्न, दिन रात की घटनाएं तथा ऋतुओं में परिवर्तन किस कारण होता है? तो पृथ्वी के घूर्णन एवं परिक्रमण के कारण। बस दो ही शब्द हैं, परिक्रमण के कारण ऋतु परिवर्तन, घूर्णन के कारण दिन एवं रात की घटनाएं दोस्तों होती हैं। दोस्तों तो चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट होता। हम लोगों ने कुछ चीज़ें पढ़ी हैं, इसको जरूर आप लोग याद रखें। देखिए हम लोगों ने पढ़ा क्या है, 23 सितंबर, 21 मार्च, 21 मार्च एवं 23 सितंबर को दिन रात की घटनाएं कैसी होती हैं? बराबर होती हैं, विषुव कहा जाता है। 22 दिसंबर को क्या होता है? दक्षिण आयनांत कहा जाता है इसको, और 21 जून को उत्तर आयनांत कहा जाता है। दोस्तों फिर सर्दी गर्मी ऋतुओं के बारे में पढ़ा है, लीप ईयर के बारे में पढ़ा है कि तीन सौ छाछठ दिन होते हैं, उसी वर्ष फरवरी में 29 दिन होते हैं। इस चित्र को भी दोस्तों समझा है, परिक्रमण भी जाना है, और यह स्थिति पृथ्वी के अक्ष के झुकाव के बारे में पढ़ा है, घूर्णन के बारे में पढ़ा है, कौन से भाग पर दिन होगा, कौन से पृथ्वी के भाग पर रात होगी, सारी चीज़ें दोस्तों हम लोगों ने विधिवत पढ़ी है। यह चैप्टर दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली फॉर Civil services के लिए, या इवन जो भी आप ऑफिसर बनना चाहें या वनडे एग्जाम देना चाहें, सभी के लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जितने भी क्वेश्चंस आते हैं वो NCERT बेस्ड होते हैं। इसे दोस्तों नींव कह सकते हैं। जब भी घर बनाया जाता है तो नींव की आवश्यकता पड़ती, वही नींव का रोल यह NCERT दोस्तों करता है। तो NCERT पढ़ना सभी के लिए दोस्तों बहुत ही ज़रूरी रहता है। तो यहाँ कंप्लीट होता है। फटाफट इस क्लासेस को लाइक करें और playlist में जाकर आप topic wise NCERT पढ़ सकते हैं, साइंस की प्लस सोशल स्टडी की। 124 वीडियो आपको competitive science के मिलेंगे, प्लस topic wise MCQs भी मिलेंगे और जो एमसीक्यूज करवाए जाएंगे सारे के सारे प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में आए हुए क्वेश्चंस हैं। तो फटाफट दोस्तों इस क्लास को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।